नमस्कार दोस्तों, BHASHA JANKARI चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बांग्ला लैंग्वेज सीखने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन घंटी दबा लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं मेरी वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। आइए शुरू करते हैं। जरा ठहरिए একটু দাঁড়ান। जरा ठहरिए একটু দাঁড়ান। जरा को हम बोलेंगे একটু, ठहरिए को हम बोलेंगे दाঁড়ান। जरा ठहरिए একটু দাঁড়ান। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो की आखिरी तक बने रहिएगा ताकि आपको छोटे-छोटे ऐसे सेंटेंस बहुत मिलने वाले हैं। वापस आइए फिरे आसुन। वापस आइए फिरे आसुन। फिरे मतलब होता है वापस, आइए को हम बोलते हैं आसुन। वापस आइए फिरे आसुन। जाने दीजिए जेते दिन। जाने दीजिए जेते दिन। जेते दिन मतलब होता है जाने दीजिए। जाने दीजिए जेते दिन। बांग्ला लैंग्वेज बहुत इजी लैंग्वेज है, थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे तो आपको कम समय लगेगा सीखने में। जरा यहाँ आना एखाने একটু आसो। जरा यहाँ आना एखाने একটু आसो। एखाने मतलब होता है जरा, একটু मतलब होता है यहाँ, आसो मतलब होता है आना। जरा यहाँ आना एखाने একটু आसो। उत्तर दीजिए उत्तर देन। उत्तर दीजिए उत्तर देन। उत्तर को हम बोलेंगे उत्तर, दीजिए को बोलेंगे दिन। उत्तर दीजिए उत्तर देन। जरा उसे जगाइए ओके একটু জাগান। जरा उसे जगाइए ओके একটু জাগান। ओके मतलब भी होता है जरा, একটু मतलब होता है उसे, जगाइए को बोलेंगे जागान। आशा है तुम पत्र लिखोगे। आशा कोरी तुम चिट्ठी लिखबे। आशा है तुम पत्र लिखोगे। आशा कोरी मतलब होता है आशा है, तुम्ही मतलब होता है तुम, चिट्ठी मतलब होता है पत्र, लिखोगे लिखबे। आशा कोरी तुम्ही चिट्ठी लिखबे। मेरा एक काम करोगे। आमार एकटा काज करबे। मेरा एक काम करोगे। आमार एकटा काज करबे। आमार मतलब होता है मेरा, एकटा मतलब होता है एक, काज मतलब होता है काम, करोगे करबे। आमार एकटा काज करबे। मुझे काम करने दो। आमाय काज करते दाओ। मुझे काम करने दो। आमाय मतलब होता है मुझे, काज मतलब होता है काम, करने मतलब करते, दो मतलब दाओ। आमाय काज करते दाओ। जरा देखने तो दो। একটু देखते दाओ। जरा देखने तो दो। একটু देखते दाओ। একটু मतलब जरा, देखते मतलब देखने, दाओ मतलब तो दो।
उन्हें आराम करने दीजिए, ओनाके विश्राम करते दिन। उन्हें आराम करने दीजिए, ओनाके विश्राम करते दिन। ओनाके मतलब होता है उन्हें, विश्राम मतलब होता है आराम, करते दिन मतलब करने दीजिए, करते मतलब करने, दिन मतलब दीजिए। ओनाके विश्राम करते दिन। जरा कागज पेंसिल दीजिए, आमाके कागज पेंसिल दिन। आमाके मतलब होता है मुझे, कागज मतलब कागज, पेंसिल को पेंसिल कहेंगे, दिन मतलब दीजिए। इसको दूसरे अर्थ में ऐसे भी कह सकते हैं कि जरा कागज पेंसिल दीजिए, यहाँ मुझे छुपा हुआ है। आमाके कागज पेंसिल देन। यह वीडियो कैसा लगा वीडियो में कमेंट करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में खूब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।